नमस्कार, आप देख रहे हैं Aaj Ki Khabar, आपके साथ मैं हूं अफीफा मलिक। 2023 की शुरुआत होते ही एक के बाद एक इंटरेस्टिंग न्यूज सामने आ रही है और इसी के साथ बॉलीवुड में शादी के सीजन की भी शुरुआत हो चुकी है। इंडियन Cricket टीम के स्टार क्रिकेटर KL Rahul और Bollywood Actress Athiya Shetty जल्द ही शादी के बंधन में बंधने वाले हैं। एक लंबे वक्त से दोनों की रिलेशनशिप को लेकर बातें चल रही थी और अब अपने रिश्ते पर शादी की मोहर लगाने को तैयार हैं सुनील शेट्टी की बेटी आथिया शेट्टी और KL Rahul. नए साल में नई शुरुआत करने वाले हैं राहुल और अथिया। रिपोर्ट्स के मुताबिक 23 जनवरी को दोनों की शादी होने वाली है। हालांकि अभी तक दोनों ही परिवारों की तरफ से कुछ नहीं कहा गया है और शादी की तैयारियों को लेकर दोनों फैमिलीज ने किसी तरह की कोई भी ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं की है। वहीं इसी बीच ऐसी खबरें सामने आ रही हैं कि शादी एक्टर सुनील शेट्टी के खंडाला वाले बंगले पर होगी। शादी की रस्में 3 दिन तक चलेंगी। 21 से 23 जनवरी तक शादी का जश्न मनाया जाएगा। पहले 2 दिन में हल्दी, मेहंदी और संगीत के फंक्शंस होंगे। तीसरे दिन यानी 23 जनवरी को दोनों सेलिब्रिटीज साथ फेरे लेंगे। इंडियन वेडिंग जानी जाती है ग्रैंड अफेयर्स के नाम से और बेशक राहुल और अथिया की शादी भी ऐसी ही एक शादी होने वाली है जहां बॉलीवुड से लेकर Cricket की दुनिया तक के तमाम हस्तियां शिरकत करेंगी। गेस्ट लिस्ट को लेकर भी तैयारी चल रही है जिसमें बॉलीवुड और Cricket के कई सेलिब्रिटीज शामिल हैं। महेंद्र सिंह धोनी, विराट कोहली, हार्दिक पांड्या, अमिताभ बच्चन, सलमान खान, जैकी श्रॉफ, अक्षय कुमार शादी का हिस्सा बनेंगे। शादी की तैयारियां जोर शोर से चल रही हैं और दोनों ही परिवार काफी एक्साइटेड होकर सभी तरह के इंतजाम कर रहे हैं। दोनों ही फैमिलीज में शहनाई बजने वाली है जिसे देखते हुए चारों तरफ खुशी का माहौल बना हुआ है। अभी के लिए इतना ही, जुड़े रहें Aaj Ki Khabar के साथ।